आज मैं आप सभी के साथ गाजर पाक की एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसे आप झट से देखते ही बना लेंगे। तो चलिए फटाफट से मैं शुरू कर लेती हूँ। यहाँ पे मैंने 1kg गाजर ले लिया है और उसे इस तरह से मैंने पील कर लिया है। छील लेना है गाजर को और दोनों साइड के पार्ट्स को हमें कट करके अलग कर देना है। फिर गाजर को हमें अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। तो एक बार हमारे तरीके से ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स। हलवा तो सभी को बनाना आता है, पर ये गाजर पाक जो मैं बता रही हूँ ना, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। बिल्कुल इस तरह से ज़रूर बनाइएगा anshu ka pakwan जैसा। तो चलिए अब मैं इसे कर लेती हूँ ग्रेट। इस तरह से मैं मोटे साइड से ग्रेट कर लूँगी। जिधर से ये ग्रेटर का ये मोटा वाला साइड है ना, उधर से हमें ग्रेट कर लेना है। तो मैं सारे गाजर को ग्रेट कर लेती हूँ। तो देखिए मैं सारे गाजर को ग्रेट कर ली हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी ये बन करके तैयार होती है। अब मैं यहाँ पे ले ली हूँ 1.5 kg full cream दूध और इसे मैंने डाल दिया है गैस पे गर्म होने के लिए। जब इसमें उबाल आ जाए तब हमें इसमें डाल देना है गाजर। तो इसे हमें पहले गाढ़ा नहीं करना, बस एक उबाल आने देना है। फ्लेम को कर दीजिए तेज़ और जब इसमें उबाल आ जाए तब डाल दीजिए आप इसके साथ में गाजर। तो गाजर हमें इसमें डाल करके ही पकाना है। तो देखिए उबाल आ चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी ग्रेट किया हुआ गाजर। तो गाजर डाल दीजिए और इसको हाई फ्लेम पे हमें अच्छी तरह से पकाना है। तो पहले दूध को गाढ़ा ना करें, बिल्कुल हमारे तरीक़ा से बनाइएगा। तो चलिए इस तरह से कर देते हैं इसे मिक्स और फ्लेम को रखिएगा हाई। और जब इस तरह से इसमें उबाल आ जाए तो दूध को हमें कर लेना है गाढ़ा। और तब मैं देखिए आपको बता रही हूँ, स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगी। एक बार anshu ka pakwan style से ज़रूर बनाइएगा गाजर पाक। तो देखिए इस तरह से मैंने दूध को कर लिया है गाढ़ा, फ्लेम को रखा है हाई। फ्लेम को आप लो ना करें, नहीं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा इसको बनाने में। तो हाई फ्लेम पे इसे मिक्स करते हुए हिलाते रहना है आपको हर दो-दो मिनट पे। और अब मैंने यहाँ पे डाल लिया है चीनी, 1 कप से थोड़ा सा कम मैंने चीनी का इस्तेमाल किया है। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इस तरह से डालकर हमें कर लेना है मिक्स। तो चीनी जब दूध आधी गाढ़ी हो जाए तब हमें डालना है और इस तरह से डालकर दूध को पूरी तरह से गाढ़ा कर लेना है। तो इस तरह से मिक्स करते रहिएगा फ्रेंड्स, इसको छोड़िएगा नहीं आप, नहीं तो ये चिपक जाएंगे। और फ्लेम को कर दीजिएगा आप फिर मीडियम। अब यहाँ पे डाल दिया है मैंने 2 इलायची कूट करके। यहाँ ले लिया है मैंने 1 बड़ी चम्मच देसी घी। घी ज़रूर डालिएगा, हलवा में तो घी का स्वाद बहुत ही बढ़ करके आता है। और गाजर पाक जब हम बनाते हैं ना तो उसमें घी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो देखिए ये पूरी तरह से सूख चुकी है। अब मैं गैस को कर दूंगी ऑफ और अब मैं निकाल लूँगी इसे सर्विंग बाउल में। तो देखिए इस तरह से एक सर्विंग बाउल ले लेना है और उसमें निकाल लीजिए और इसे रख लीजिए आप। जब भी आपको खाना हो तो गर्मा गर्म आप इसे गर्म कीजिए फटाफट से और फिर खा लीजिए। बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी ये बनती है और सर्दियों में इस तरह से बनाकर खाइए। ऊपर से मैं फिर से 1 चम्मच डाल दी हूँ घी और उसके बाद देखिए इसको जब आप गर्म कीजिएगा ना तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी ये गर्मा गर्म खाने में। ऊपर से गार्निशिंग कर दिया है मैंने यहाँ पे कटे हुए dry fruits से। ये ऑप्शनल है, अगर आपको मन हो तो आप डालें। तो फिर देखिए फटाफट से देख लीजिए। अगर आप सभी को मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो मेरे को कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स, कैसी लगती है आप सभी को मेरी रेसिपी। तो चलिए मैं अभी आपको पास से दिखा रही हूँ। देखिए कितना स्वादिष्ट ये डिलीशियस रेसिपी बन करके तैयार हो चुका है। एक बार anshu ka pakwan स्टाइल से ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स। अगर आप सभी ने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा मुझे सपोर्ट करने के लिए। तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आसान और नई रेसिपी की नोटिफिकेशन जाएगी। Thanks for watching.